हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विकास कुमार। आप देख रहे हैं UP VIKAS CSC CHANNEL। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ट्रैक स्पीड पोस्ट के बारे में। दोस्तों, आज आप पता कर सकते हैं आपका Pan Card, आपका आधार कार्ड, पीवीसी किस लोकेशन पर है, किस पिन कोड क्षेत्र पे है, आपका Pan Card किस डाक में है, आप किस रोड से है, आप बड़े ही आसानी से चेक कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हम अपने सहज पोर्टल पे लॉगिन हो चुके हैं। दोस्तों, हमें यहाँ पे Pan Card का ऑप्शन मिलता है। Pan Card के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। दोस्तों, आप सीएससी के द्वारा भर रहे हैं दोस्तों या सहज के द्वारा, आप किसी के थ्रू आप भर सकते हैं। आपको Pan Card के ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना पड़ेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम Pan Card के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। दोस्तों, यहाँ पे हमें Track pan का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। दोस्तों, हमें इस पर क्लिक करना है। चलिए दोस्तों, हम पे क्लिक करते हैं। जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे, फाइंड एप्लीकेशन स्टेटस पे हमारे सामने या इस प्रकार का ऑप्शन खुलेगा दोस्तों। दोस्तों, यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालना है। आपने Pan Card बनवाते समय आपको एक रिसीविंग मिली होगी, उस पर आपको ए जीरो करके कुछ एप्लीकेशन नंबर मिला होगा दोस्तों। दोस्तों, यहाँ पे आप लाइव देख सकते हैं। हमें इसे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों हमें एप्लीकेशन नंबर इस पर डाल देना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे दोस्तों। जैसे इस पर सबमिट पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पे दोस्तों बताया जा रहा है आपका Pan Card आपके जीमेल आईडी पर सक्सेसफुली भेज दिया गया है दोस्तों। दोस्तों, ये तो हमारा ई Pan Card हमारे जीमेल आईडी पर पहुंच आता है। दोस्तों, यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिलता है Pan Card ट्रैकिंग का नंबर। दोस्तों, इस नंबर को हमें कॉपी करना है और हमें गूगल के क्रोम ब्राउज़र पे चले जाना है दोस्तों। चलिए दोस्तों, यहाँ पे आप अच्छी तरीके से देख लेंगे। यहाँ पे आपको बताया जाता है कि आपका Pan Card इस जीमेल आईडी पे भेज दिया गया है। चलिए दोस्तों, कॉपी करते हैं ट्रैक नंबर और क्रोम ब्राउज़र के में टाइप करेंगे पोस्ट ट्रैकिंग। दोस्तों, पोस्ट ट्रैक या ट्रैकिंग आप लिख लिख कर इंटर करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों, हमें इस पर क्लिक करेंगे।
हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे हमें ट्रैकिंग नंबर अपना पेस्ट करना है जो हमने अभी कॉपी किया था। दोस्तों यहाँ पे हम सक्सेसफुली कॉपी कर लेते हैं और कैप्चा फिल करते हैं दोस्तों। ध्यान रखना है दोस्तों, आपको कैप्चा बड़े ही सावधानी से भरना है। दोस्तों यहाँ पे आप, आपके सर्वर और नेटवर्क के ऊपर डिपेंड करेगा। दोस्तों यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग लेगा, प्रोसेसिंग होने देना है दोस्तों, वेट कर लेते हैं। तब तक दोस्तों आपने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा आप हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। दोस्तों अभी हमारे सामने प्रोसेसिंग हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों आपका रिजल्ट शो हो जाता है, किस डेट पे आपका Pan card या आधार कार्ड पोस्ट हुआ है, आपको डेट देखने को मिलता है दोस्तों। आपको डेट के साथ ही साथ आपको टाइम देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों आपका किस रोड और किस पोस्ट ऑफिस में आपका Pan card या आधार कार्ड पोस्ट हुआ है, आपको लाइव लोकेशन देखने को मिल जाता है दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों जैसे ही आपका आधार कार्ड या Pan card किसी भी डाक से पोस्ट होता है तो आपके फ़ोन पर भी मैसेज आता रहता है दोस्तों। इसी प्रकार दोस्तों आप बड़े ही आसानी से पता कर सकते हैं हमारा Pan card या आधार कार्ड किस स्थान पर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए।